अलो गाईस इस शाबेस I hope you all will find this lecture in your best है आज का हमारा जो टॉपिक है वो है Conjunctions Part 2 जैसे कि Conjunctions Part 1 में हमने भेद करना सीख लिया, differentiate करना सीख लिया, preposition, relative pronoun, adverb और conjunction के बीच पे उस इस topic में या उस lecture में हम ने जाना कि एक ही शब्द को हम Lग अलग हम उसके माइनें बदल जाते हैं उसकी words of speech बदल जाते है जब आईसा होने लगेगी we get माइने बदल जाए you power speak बदल जाए तो यही छीज competition में हमारे लिए बहुत ज्याधा confuse करने वाली हो जाती है कि हम करें तो क्या करें हम किस तरह से इसको समझ पाएं क्योंकि यह language होती है चाहे हो Hindi language हो चाहे हो English language हो यह अपने आप में बहुत जटल है अभी जो मैंने आपका FAB में lecture लिया था मैंने उसमें आपको clear कर दिया था कि जो language होती है वो बदलती रहती उसका रूप बदलता रहता है और उसका रूप बदलने में जो सबसे बड़ा एहम रोल होता है वो होता है usage का कि आप उसको use कैसे कर रहे हैं यहां देखिए एक rule भी दे रखा है हमें 420 में The following are some of the most important words नीचे कुछ बहुत ही महत्पूर्ण शब्द दिये गए है which may belong to different parts of speech जो कि belong करते हैं अलग-अलग parts of speech को according to the way in which they are used उस तरहां से जैसे उनको use किया जाता है कहने का मतलब यह है कि शब्द तो वो ही रहेगा लेकि उसके माइने बदल जाएंगे उसका अर्थ बदल जाएगा उस इस्तिती में कि आप उसको किस तरह से use कर रहे हैं तो यहां बिलकुल अपने mind में structure बना लीजे बहुत clear कि हमारा जो focus होगा वो होगा usage के उबर कि हम एक शब्द किस तरह से use कर रहे हैं और किस तरह से वो शब्द noun, preposition, adverb, conjunction, adjective इन सारी parts of speech का हिसा बन जाता है always remember that it is the function or use that determines that determines to which part of speech a word belongs in a given sentence हमेशा ध्यान रखिए that it is the function or use कि यह शब्द का use ही होता है जो यह तै करता है कि जो शब्द है वो किस parts of speech को belong करता है again बात वही आ गई है कि सारा जो focus है सारा जो जो जोर है वो किस बात पर दिया जा रहा है वो जोर इस बात पर दिया जा रहा है कि हमारा usage कैसा है जैसा usage होगा वैसे ही शब्द का माइना हो जाएगा वैसे ही शब्द का अर्द हो जाएगा अब जैसे कि यह शब्द दे रखे हैं यहां पर about, above, after, all इस सारे शब्द दे रखे हैं ले इन सारे चीजों कराने से पहले मैं आप लोगों के साथ एक वीडियो शेयर कर रहा हूं इसी लेक्चर में पहले उसको देखते हैं तो हम आगे की बात करते हैं करते हैं इस सबत के चार-चार मत बर को मुंदी लाओ और बोला अच्छा है अथा हैं अच्छा शचा हमको सिकारिया है अच्छा अच्छा तो लंबावाल अच्छा अच्छा वाद पर साथ-साथ एक्सपरेशन पर भी ध्यान देना पड़ता है तब जाके बात समझ में आती है श्रुषूरी वीडियो देख लिए आप लोगों ने वीडियो देखने के बाद ये क्लियर हो गया है कि हमारे हिंदी भाषा मेरी ये जो अबाउट है हमारा जो एडवर्ब भी है प्रिपोजिशन भी हो जाता है लिए यूसेज के अकॉर्डिंग होगा अबब है अप्टर आल है इस तरह से देखिए ये सारे शब्द हैं एन्ही शब्दों पर टिका हुआ है अगर ये शब्द आपके क्लियर हो गया है तो आपक कॉम्टिशन कोई नहीं रख सकता और उसके बाद यह एक्सराइज है यह एक्सराइज आप लोग करनी होगी इस एक्सराइज को करिए टोटल 50 कोश्टन सार्थ यह आपके पास 90 मिनिट्स हैं सर्वी और आंसर तिल 11 30. So, I hope you all have enjoyed this lecture and will gain some good pieces of information about conjunction this is my final final lecture about conjunction and I hope that my effort I hope that my effort will give you some substantial results and I am hoping for the best let's see my my hope is my hope depends on your response I really want that you must ensure 50 right answers in this exercise thank you for your participation stay home stay healthy thank you thank you so much